નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરે છે અંતરંગ. આજે અતિથિ કાર્યક્રમમાં એક એવું વ્યક્તિત્વ કે જેમણે સમગ્ર જીવન શિક્ષણને સમર્પિત કર્યું છે. કદાચ તેમના હસવામાં, તેમના ગુસ્સામાં, તેમની ચાલમાં, દરેકે દરેક એમના એક એક મુવમેન્ટ હોય છે તેમાં કેન્દ્રમાં હોય છે શિક્ષણ. જીટીયુના vice chancellor doctor Akshay Agarwal અમારી સાથે છે. अग्रवाल साहब का स्वागत है कार्यक्रम।
नमस्कार जी।
पंजाब, पंजाब से शुरू हुई एक सफ़र, पहले पढ़ने की, बाद में पढ़ाने की। उस सफ़र की शुरुआत की बात करूं, उस दिन को याद करना है मुझे आज, आपके लफ्ज़ों में वो सुनना है कि किस तरह से akshai aggarwal खुद एजुकेशन के लिए इतने इंटरेस्ट खुद को जगा। क्या किसी से इंस्पायर हुए थे या पहले से ही एक लगन थी कि पढ़ना तो ऐसा पढ़ना है कि दुनिया को मैं पढ़ा पाऊं?
1964 में नेहरू जी की जब डेथ हुई तो उससे पहली रात हम सभी फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स, लास्ट डे था हमारा इंजीनियरिंग कॉलेज में, तो बातचीत कर रहे थे कि ये देश आगे कैसे बढ़ना चाहिए। 62 होके चुका था, थोड़ी सी निरा-, निराशा थी सभी में क्योंकि हारे थे।
हम्म।
तो यंग ब्लड होता है, सभी लोग विचार कर रहे थे किसको क्या करना चाहिए, किस तरह से ये देश आगे बढ़ना चाहिए। तब ऐसा सोचा कि टेक्निकल एजुकेशन अगर अपनी अच्छी हो तो उससे क्या होगा कि जो भी टेक्नोलॉजिकली हम पीछे हैं, जिसके कारण से हम लोग आगे नहीं आ पाए, तो उसमें अपने को काम करना चाहिए।
जी।
नतीजा ये हुआ कि उन दिनों में टेक्निकल एजुकेशन में बड़ी शॉर्टेज थी टीचर्स की, जैसे अभी फिर से हो गई है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक टेक्निकल टीचर ट्रेनिंग स्कीम बनाई हुई थी। उन दिनों में, अब आजकल वो अमाउंट्स आपको कुछ मीनिंगफुल नहीं लगेंगे, लेकिन उन दिनों में एक लेक्चरर की सैलरी ढाई सौ रुपये होती थी।
फिर भी
तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चार सौ रुपये का technical teacher training fellowship decide किया। उसके अंडर मैंने रुड़की में इंटरव्यू दिया और मेरी अपॉइंटमेंट बड़ौदा में हो गई।
नतीजा ये हुआ कि मैं बड़ौदा में आया। एमएस यूनिवर्सिटी का उन दिनों बहुत नाम था, आईआईटीज़ अभी बन रहे थे तो उनकी अभी इतनी वैल्यू नहीं हुई।
ये बात है 64 जी,
तो बड़ौदा में तीन साल के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपॉइंटमेंट दिया था, लेकिन फिर एक बार गुजरात में आए तो उसके बाद जाने का हुआ नहीं, तो यहीं रह गए।
यूं ही रह गए और बस सफ़र गुजरात में एजुकेशन फील्ड में आपका सफ़र चालू रहा। मुझे बात करनी है वो स्कॉलरशिप, क्योंकि जहाँ तक मेरी जानकारी है, मेरा जब तक जहाँ तक मैंने ज्ञान प्राप्त किया आपके बारे में, ज़्यादातर स्कॉलरशिप लेके ही अक्षय जी पढ़े।
एक्चुअली क्या था कि हमारे समय में फोर्थ स्टैंडर्ड से स्कॉलरशिप शुरू होता था, लेकिन फोर्थ में ऑप्शनल और एट्थ में भी ऑप्शनल एग्ज़ाम था। स्कॉलरशिप के लिए आप एग्ज़ाम देना चाहें तो आप दे सकते थे। तो फोर्थ स्टैंडर्ड में मैंने स्कॉलरशिप का एग्ज़ाम दिया तो चार रुपये पर मंथ का स्कॉलरशिप लगा। वो आठवीं क्लास तक चला। आठवीं में एग्ज़ाम दिया स्कॉलरशिप का तो आठ रुपये पर मंथ का स्कॉलरशिप था, वो दसवीं तक चला। दसवीं में रेगुलर एग्ज़ाम था, जैसे अभी अपने एचएससी के एग्ज़ाम होते हैं, उन दिनों मैट्रिकुलेशन एग्ज़ाम होता था। तो वो एग्ज़ाम दिया तो बाईस रुपये का स्कॉलरशिप पर मंथ हुआ। वो एफएससी यानी ट्वेल्थ तक चला, उन दिनों में एफएससी कहते थे उसको। और उसके उपरांत जो स्कॉलरशिप लगा वो नाइन्टी रुपीज़ पर मंथ का था, वो पूरे इंजीनियरिंग के चार साल तक चला। और फिर ये दो साल टेक्निकल
अक्षय जी बात करें बात करें कि फैमिली बैकग्राउंड की, क्या फैमिली बैकग्राउंड में उस तरह का माहौल था जो इंस्पायर कर रहा था आपको एजुकेशन की ओर, अच्छे रिजल्ट की ओर, परफॉर्मेंस की ओर?
एक्चुअली समहाउ मैं जिस मोहल्ले में रहता था, जिस एरिया में रहता था, वहाँ आसपास जितने बच्चे थे वो शुरू से मेरे पास पढ़ने के लिए आते थे।
हम्म
उन दिनों ट्यूशन वगैरह का रिवाज नहीं था, वो तो फ्री जो आस पड़ोस के बच्चे थे वो पढ़ने के लिए आते थे मेरे पास। वो सेवा ज़रूर कर देते थे मेरी, जैसे कुछ किताब परचेज़ करके लानी हुई तो भेज दिया किसी को या इस तरह के काम। लेकिन शुरू से ये प्रोसेस था कि पूरे मोहल्ले में ये मालूम था कि किसी बच्चे को डिफ़िकल्टी है तो इनके पास जा सकते हैं।
Okay okay okay.
So in fact जब मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ने के लिए गया तो वहाँ से भी जब मैं वापस आता था, रिक्शा आती थी घर तक, तो सब बच्चे जल्दी जल्दी मेरा सामान उठा लेते थे, उनको पता था अभी आ गए तो थोड़े दिन से पढ़ेंगे।
चलिए कुछ दे के जाएंगे। जी जी।
<laughs>
लेकिन अक्षय जी यहाँ यहाँ पूछना चाहूँगा, जब हिंदुस्तान में कंप्यूटर के बारे में कोई जानता नहीं था, एक बिल्कुल नया वर्ड था इस देश के लिए, उस वक्त कंप्यूटर इंजीनियरिंग और और पहले से ही कंप्यूटर इंजीनियरिंग के इस विषय में जाने का कहाँ से, मतलब कैसे कैसे इंस्पायर हुआ, अगेन मैं ये पूछना चाहूँगा क्योंकि ये बहुत हेल्पफुल होगा हमारे व्यूअर्स को कि उस ज़माने में, और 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 मुझे उस दिन से बात करनी है, उस वक्त कैसा था जब आप कंप्यूटर इंजीनियरिंग पढ़ रहे थे, उसके बारे में जानकारी लेने जा, क्या कोई सिखाने वाला भी नहीं था उस हिसाब का?
एक्चुअली जब हमने पढ़ाई की तो उन दिनों में ट्यूब्स होती थी, शायद अभी आजकल देखी नहीं होंगी। रेडियो जो फाइव बैंड रेडियो होता था वो इतना बड़ा रेडियो होता था और उसके अंदर ट्यूब्स लगी होती थी। तो मैंने जब बी पास की और यहाँ पर आने का विचार हुआ तो मैं रास्ते में दिल्ली से सब कंपोनेंट खरीद के ले आया।
ओके।
और यहाँ पर आकर पहला काम ये किया कि फाइव बैंड रेडियो डिज़ाइन किया, अपने आप बनाया। बनाने के बाद फिलिप्स की दुकान थी ट्यूनिंग के लिए, उनके पास लेके गया। तो अब चूंकि ये मेरा अपना डिज़ाइन किया हुआ था तो उसको लगा कि ये तो कुछ अजीब है।
हम्म।
तो उसने मेरे देखते देखते जब टेस्ट करने लगे तो उसको लगा कि जो नॉइस फ़िल्टर लगाया हुआ था कि ये तो बेकार है, ये क्यों लगाया। तो मेरे सामने ही उसको काटने लगा। अरे मैंने कहा क्या कर रहे हो भाई, इसको क्यों काट रहे हो? कि ना सब एमनी तो ज़रूरत नहीं थी। मैंने कहा साहब आपको नहीं मालूम इसकी क्या ज़रूरत है, आप बाकी ट्यूनिंग करिए। तो बड़ा एक्सपर्ट था, उसको बड़ी हैरानी हुई क्योंकि उसने ऐसी कोई चीज़ देखी नहीं थी। तो मुझे कहने लगा साहब ये तो बेकार है, मैं जानता हूँ, मैं सालों से इस काम में हूँ। मैंने कहा साहब आप तो जानते हैं, लेकिन मैंने भी थोड़ी पढ़ाई की है थ्योरेटिकल, आपने प्रैक्टिकल काम किया है, मैंने प्रैक्टिकल खाली ये बनाया है अभी, तो इसकी आवश्यकता है, आप इसे रहने दीजिए। तो बहुत समझा बुझा के उसको काटने नहीं दिया। फिर जब पूरी ट्यूनिंग हो गई तो उसको मैंने दिखाया, मैंने कहा देखिए साहब अभी ये ट्यूनिंग आपने कर दी, अब ज़रा सुनिए इसकी आवाज़। आवाज़ सुनाई, फिर मैंने वो डीकपल किया सोल्डर से और उसको दिखाया कि अब सुनिए। तो फिर उसकी समझ में आया कि क्या है इसकी।
कि क्या अहमियत है ये इसकी। ओके ओके, मतलब ये बात होती है कुछ नया इनिशिएटिव, इनोवेशन, कुछ अपने खुद के आइडिया, खुद अपना क्रिएशन कैसे इस्तेमाल करना, उसकी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। દર્શક મિત્રો, અક્ષયજી સાથેની વાતો એક નાનકડા વિરામ બાદ.
ક્યાં ખોવાયું સુખ? શુક્રવારે રાત્રે નવ ત્રીસ કલાકે.
લોકમંચ સાંજે આઠ કલાકે.
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. વાત કર્યા છે આપણે જીટીયુના વાઇસ ચાન્સલર અક્ષય અગ્રવાલ સાથે. अक्षय जी, आपने बताया कि एक नया आपको आपको एक सोच आई थी कि एक कुछ मैं ट्रांजिस्टर बनाऊंगा, खुद कंपोनेंट्स खरीदे, असेंबल किए और जाके एक ऐसे बंदे के पास रखा जिसके पास बरसों से उसका अनुभव था, रिपेयरिंग का, मैन्युफैक्चरिंग का नहीं था, लेकिन वो समझ पाता था कि इस, इस, इस कंपोनेंट से ये, ये प्रॉब्लम हो सकता है, इस ये लगाने से इतना फ़ायदा हो सकता है, ये सुधर सकता है। लेकिन आपने वो एक फिल्टर लगाया जो कि उसकी सोच के कहीं बाहर था। बात यहीं आके अटकती है। इनोवेशन, हिंदुस्तान में कई लोग ऐसे हैं जो कुछ नया सोचते हैं, कुछ नया इनोवेट करते हैं, लेकिन उसको समझने वाले लोग, जिन्होंने इनोवेशन को समझा है, इनोवेशन समझने वाले बंदे को समझने वाले लोग इस सोसाइटी में बहुत कम है। आप फील करते हैं क्या?
सब बहुत सही आपने कहा। अपने देश में ऐसा नहीं है कि इनोवेटिव सोचने वाले लोग नहीं हैं। ऐसा भी नहीं है कि बाहर जाकर ही और वहाँ की आबो हवा में ही हम नई चीज़ सोच सकते हैं। लेकिन जो लोग इनोवेशन करते हैं उनको अपने यहाँ एनकरेजमेंट नहीं मिलता और धीरे-धीरे वो लोग ऐसा मान लेते हैं कि नया सोचने का ज़रूरत नहीं है।
हम्म
अभी-अभी हमने लगभग पंद्रह ऐसे इनोवेटर्स गांव में वो चुने और उनको ऑनर किया यूनिवर्सिटी की ओर से कि उन्होंने अपने गांव में बैठकर और उनको कुछ लगा कि इस चीज़ की ज़रूरत है और उन्होंने वो बना लिया।
हम्म
सिंपल चीज़ हो होती है, लेकिन बनाई उन्होंने, इम्प्रूव्ड प्रोडक्ट बनाई। हमें लगा कि ये अच्छी चीज़ है तो हमने उन्हें अपने कॉलेजेस की क्लासेस में आमंत्रित किया।
ओके।
आइडिया ये है कि उनमें एक सेल्फ कॉन्फिडेंस था कि मैं कुछ नया बना सकता हूँ, और उस सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ जब वो कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो वो हमारे स्टूडेंट्स के लिए भी एक तरह से इंस्पिरेशन है कि उन्होंने जो इतनी सारी टेक्नोलॉजी पढ़ी है उसके साथ वो भी कुछ बना सकते हैं। और साथ में अगर किसी यंग व्यक्ति ने और गांव में एक छोटा सा प्रोडक्ट बनाया, हो सकता है उसको सभी नई चीज़ों की खबर ना हो, तो उसने मान लीजिए कोई प्रोडक्ट बनाई, उसमें नया नई टाइप की बेयरिंग चाहिए जिसका उसको ख्याल नहीं है, तो अगर वो कॉलेज में आएगा तो हमारे बच्चे, हमारे टीचर्स उनसे डिस्कस करेंगे, बच्चे भी उनसे कॉन्फिडेंस लेंगे, सीखेंगे और एट the same time वो प्रोडक्ट बेटर हो जाएगी।
तो जो इनोवेटर्स हैं उनसे इंटरेक्शन करना यूनिवर्सिटी का काम है।
Now you have taken the initiative. इस टाइप के जो भी इनोवेटर्स है, आपने उसको कॉलेज में बुलाया, बच्चों के साथ इंटरेक्शन करवाया, ताकि उनका भी हौसला बुलंद हो और बच्चों को भी एक अच्छा सा एक रोल मॉडल मिले कि हम भी कोशिश करें और ऐसी चीज़ नई नई ढूंढें, इनोवेट करें। कम टू द डायरेक्ट, मैं सीधे पॉइंट पे आ जाता हूँ। एजुकेशन सिस्टम आपने ये इंप्लीमेंट किया, ये ऐसी बात नहीं है कि जो सिर्फ डॉक्टर अक्षय अग्रवाल ही सोच सकते कि इनोवेटर से उनको बुलाया जाए, क्यों ना ऐसी सिस्टम बनाई जाए। उसके अलावा मैं सीधा सवाल पूछता हूं, एजुकेशन सिस्टम अभी जो फिलहाल है क्या वो एडिक्यूट है, या तो आपको लगता है कि जो डिज़ाइन जो फॉर्मेट में होना चाहिए जहां से अच्छे लोग कुछ अपने विजन के साथ, मिशन के साथ बाहर निकले? यूनिवर्सिटी सिर्फ एजुकेशन सेंटर ही, एग्जामिनेशन सेंटर ही बन चुका है, एजुकेशन सेंटर मिट गया है।
सब वही अपने देश का दुर्भाग्य है कि हमारे पास एक भी ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है कि जिस पे हम लोग गर्व कर सकें। उसका कारण है, उसका कारण है हमारी पिछले कई सौ सालों की गुलामी। लगभग ग्यारह सौ सत्तानवे में एक ऐसी यूनिवर्सिटी थी नालंदा, जहां दुनिया भर से लोग आते थे, और जब लोग आते थे तो उनको एक वीक तक बैठना पड़ता था, उनका एक वीक तक टेस्ट होता था। अगर वो टेस्ट में पास हो जाते थे तो उन्हें यूनिवर्सिटी में एडमिट कर लिया जाता था, नहीं तो वो वापस चले जाते थे। और उस यूनिवर्सिटी में श्रीलंका के हॉल थे अलग, जहाँ लंका के लोग रहते थे, थाईलैंड के लोग रहते थे, चीन के लोग रहते थे। तो दुनिया भर से जो भी नोन वर्ल्ड था उस समय का, वो लोग आते थे। ग्यारह सौ सत्तानवे में उसको जलाया गया। और लाइब्रेरी सुना है कि नौ स्टोरी लाइब्रेरी थी और वो पंद्रह दिन तक जलती रही। फिर छः सौ साठ साल तक अपने देश में कोई यूनिवर्सिटी नहीं थी। ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान पर राज कर रही थी। बात ऐसे हो गई जैसे अमेरिका आज सबसे बड़ा देश है, सबसे अमीर देश है। अमेरिका के ऊपर अगर कोई एक कंपनी राज करने लग जाए तो क्या हो। हिंदुस्तान उस समय का सबसे अमीर देश था और दुर्भाग्य दुर्भाग्य ऐसा हुआ कि हमारे ऊपर एक कंपनी राज करने लग गई। और नतीजा ये हुआ कि सौ साल में हम दुनिया के सबसे अमीर कंट्री में से सबसे गरीब कंट्री में कन्वर्ट हो गए।
जो लोग उस सौ साल में रहे होंगे और जिन्होंने वो चेंज देखा होगा, बहुत दुखपूर्ण होगा वो। लेकिन एनीवे, उस सौ साल के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि ब्रिटिश पार्लियामेंट से हर दस साल में चार्टर लेना पड़ता था ईस्ट इंडिया कंपनी को, और हर दस साल में बताना पड़ता था कि क्या कर रहे हैं वो। तो यहाँ जो टैक्स था, रेवेन्यू था, इतना ज़्यादा हो गया कि इंग्लैंड के रेवेन्यू से ज़्यादा होने लगा। तब ब्रिटिश पार्लियामेंट ने पूछा कि भाई आप इस सारे रेवेन्यू का क्या कर रहे हो? उनको रिकॉर्ड देना पड़ता था, और उस रेवेन्यू में से वो लगभग 1800 साल तक कोई भी पैसा एजुकेशन में खर्च नहीं कर रहे थे। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट के बार बार कहने पर अल्टीमेटली अट्ठारह सौ चौवन में उन्होंने डिसाइड किया कि कुछ पैसा एजुकेशन पर खर्चेंगे और तीन यूनिवर्सिटियां बनाएंगे। तो वो तीन यूनिवर्सिटियां थी बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता।
कलकत्ता।
तो ये तीन यूनिवर्सिटियां उन्होंने बनाई, लेकिन वो यूनिवर्सिटियां कोई ईस्ट इंडिया कंपनी ने इसलिए नहीं बनाई कि उनको बहुत अच्छे हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूशन बनाने थे, दिखाना था।
अक्षय जी, अक्षय यहाँ रोकूंगा। आप कनाडा भी थे, विदेशों की अलग अलग यूनिवर्सिटी का भी आपने अभ्यास किया है, उनकी मुलाकात भी ली है।
जी हाँ,
बहुत दिल खोल के अगर कंपेयर किया जाए हिंदुस्तान की आज की एजुकेशन सिस्टम के साथ चलने वाली इस जो बड़ी बड़ी इमारतें जो दिखती है जो यूनिवर्सिटीज़ की, क्या सही में वर्ल्ड की अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ के साथ कॉम्पीट करने के लिए क्या वो काबिल है?
बिल्कुल नहीं। एक्चुअली हालत ये है कि अब रैंकिंग्स लगभग पंद्रह बीस साल से दुनिया भर में दी जा रही हैं, और कंटिन्यूअस जब यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग दी जा रही हैं तो पता लग रहा है कि हम कहीं नहीं हैं, और सारी दुनिया जान गई है कि हमारे इंस्टीट्यूशंस उतने अच्छे नहीं हैं जितने होने चाहिए। अब अगर 10 एशिया के, सारी दुनिया के नहीं, एशिया के टॉप मोस्ट इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं तो एक भी इंडिया का आता नहीं है। अगर दुनिया की अच्छी यूनिवर्सिटीज़ की बात करते हैं तो टॉप की 200 में से कोई भी हमारी यूनिवर्सिटी आती नहीं है। इंजीनियरिंग कॉलेजेस यानी आईआईटीज़ आ जाते हैं। हमारा सबसे अच्छा इंस्टीट्यूशन है आईआईटी दिल्ली पिछले साल का, और वो दो सौ अट्ठारहवीं रैंक पर है।
वो कोई गर्व लेने वाली बात नहीं है, भले हमारे हिसाब से हम टॉप उसको गिने। अब इसको जिम्मेदार किसको गिने? कितने कितने शिक्षण शास्त्री आए, कितने अच्छे अच्छे जो क, क, हम जिन जिनकी कसम खाते हैं ऐसे हमारे लीडर्स भी आए, सोसाइटी में से भी बहुत सारे डोनर्स भी आए। इतना पैसा एजुकेशन के पीछे दिया भी जाता है उस डिपार्टमेंट को, लेकिन रिजल्ट इतने सालों में सिक्सटी सिक्सटी सिक्स इयर्स बिल्कुल रिजल्ट कुछ नहीं।
और इसी के सामने देखें,
Who is responsible? Other my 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 basic question is who is responsible? क्या जिनके हाथ में यूनिवर्सिटी का काम सौंपा जाता है वो वाइस चांसलर, क्या एजुकेशन मिनिस्टर जिसको बनाया जाता है वो, या तो जो डोनर्स है जो सिर्फ पैसों के लिए उनकी बस जेब भरनी चाहिए, उनके बैंक अकाउंट हेल्दी होने चाहिए, उसके लिए वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को उन्होंने बिजनेस बना दिए? कौन रिस्पॉन्सिबल कौन है?
वैसे तो रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरे समाज की है, लेकिन सबसे बुरी बात जो आपने कही वो लास्ट है कि जिन्होंने एजुकेशन को बिजनेस बना दिया है वो इस समाज को कभी अच्छा एजुकेशन सिस्टम लाने नहीं देंगे। तो सबसे पहली प्रॉब्लम तो ये है। लेकिन एक अच्छा न्यूज़ ये है कि चीन ने ये दिखा दिया है कि हमारे जैसे कंट्रीज़ में भी टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज़ हो सकती हैं।
एक वक्त ये था, आपने नालंदा का एक एग्जाम्पल दिया, एक वक्त ये था जब नालंदा को लोग फॉलो करते थे पूरा विश्व। आज वक्त ये आ गया है कि छोटे खिलौने से लेके बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी कि कैसे रोल मॉडल कैसी यूनिवर्सिटीज़ हो सकती है, उसके लिए हमें चाइना को फॉलो करना पड़ता है। मेरे हिसाब से इससे बड़ी दुर्भाग्य वाली बात और कोई नहीं हो सकती।
हमें पूरी तरह से चीन को फॉलो करेंगे तो काम नहीं बनेगा हमारा। उन्होंने रास्ता खोल दिया है, ये दिखाया है कि ये हो सकता है, करना तो हमें अपने ढंग से पड़ेगा।
यहाँ रोकूंगा, किस तरह से क्या बदलाव आने चाहिए, कौन से कौन से ऐसे इमीडिएट स्टेप्स और लॉन्ग टर्म स्टेप्स लेने चाहिए जिससे हमारी यूनिवर्सिटी बेहतर प्रदर्शन कर पाए। बात करेंगे एक छोटे से विराम के बाद। દર્શક મિત્રો, સમય થયો છે વિરામનો.
જાગો ગ્રાહક જાગો. જુઓ ગુરુવારે રાત્રે દસ કલાકે.
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. अक्षय जी, ब्रेक से पहले आपने बताया कि चाइना ने 85 में एक यूनिवर्सिटी बताया कि इस तरह से हो सकता है। 85 से लेकर अभी तक प्रयास किया उन्होंने, उस प्रयास के बाद आज उस मकाम पे पहुंचे कि टॉप 50 में चाइना की यूनिवर्सिटी वर्ल्ड की टॉप 50 यूनिवर्सिटीज़ में आती है।
आपको वो इम्प्रेस कर गई है उनकी सफलता, या तो उनका जो प्रोग्रेस या तो परफॉर्मेंस। हिंदुस्तान की हालात के बारे में बात करें, यूनिवर्सिटीज़ की हालात के बारे में बात करें, क्या-क्या बदलाव आने चाहिए, लॉन्ग टर्म क्या-क्या ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाने चाहिए, प्लान बनाने चाहिए, कैसी डिज़ाइन होनी चाहिए, क्या-क्या रूल में बदलाव आने चाहिए ताकि यही हिंदुस्तान फिर से एक बार प्रूव कर पाए। एक जमाने में हमारे पास एक नालंदा थी, आज सैकड़ों है।
ये हम कर सकते हैं और मेरा ऐसा मानना है कि अगले दस साल में हम ये कर पाएंगे। GTU में बहुत सारी कमियां हैं, आज समय उन सब बातों का करने का नहीं है। मैंने पूरे गुजरात में और कच्छ से लेकर बारडोली तक लगभग ढाई सौ कॉलेजेस को विज़िट किया है, GTU के कॉलेजेस को, और कोशिश ये की है कि अगर मुझे इनविटेशन दो कॉलेज में से हो और एक बहुत अच्छा हो और एक ख़राब हो, तो पहले ख़राब कॉलेज को विज़िट किया जाए।
और उसमें भी खास बात बता दूं कि आप सीधे वो ट्रस्टी को मिलते नहीं हैं, आप सीधे स्टूडेंट्स को मिलते हैं, ये भी आपकी एक अलग पैटर्न है।
स्टूडेंट्स को, टीचर्स को अलग से, और उसके बाद ट्रस्टी।
ट्रस्टी को बुरा लगता होगा, पैसा तो हमने खर्चा किए, बिल्डिंग हमने बनाई है, साहब तो मिलने आते ही नहीं है वीसी साहब।
सब लास्ट मीटिंग में एक जॉइंट मीटिंग हुई जहां ट्रस्टीज़ भी हमारे साथ बैठे हुए थे और एक स्टूडेंट ने खड़े होकर मुझे कहा कि साहब हमारी लेबोरेटरीज़ में ये इम्प्रूवमेंट आनी चाहिए, क्योंकि मैं तो सबको मौका देता हूं कि आइए बोलिए। तो सामने ही साथ में बैठे हुए मैंने उनको कहा कि देखिए, जो हमारी कमेटी आपको आके कह के गई है कि आप ये करिए, वो आपके बच्चे भी कह रहे हैं, तो आपको करना रहेगा ये। तो एनीवे, बेसिक बात ये है कि यूनिवर्सिटी GTU ने जो काम किया है वो ऐसी डायरेक्शंस में काम किया है जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ ने आज तक किया नहीं था। तो मेरा ऐसा कहना है कि हिंदुस्तानी जब बाहर जाके एक यंग व्यक्ति जाता है, दो साल में वहाँ एमई करता है और वो वापस आता है, तो हम कहते हैं कि इस बच्चे का काम जो है हमारे यहाँ के एमई से बेहतर है। एक हिंदुस्तान का यंग लड़का यहाँ से बीई करके जाता है और छः साल में पीएचडी वहाँ करके आ जाता है और हम मान लेते हैं कि वो बहुत विद्वान हो गया, लेकिन यहाँ जो पीएचडी करेगा वो बराबर नहीं होगी।
फाइन, अंतिम सवाल, अंतिम सवाल अक्षय जी, आ, तीन साल का एक टेन्योर फिक्स होता है वाइस चांसलर का। तीन साल के बाद चाहे कितना भी अच्छा परफॉर्मर हो, उसे वाइस चांसलर पद से हटना पड़ता है। दिल खोल के, मैं इंडिविजुअल akshai aggarwal जी की बात नहीं कर रहा हूं, क्या ये सिस्टम सही है? जब नींव सजा दी, दीवारें बना दी, छत लगा दी, सही फर्नीचर लगा दिया, जब वास्तु करना होता है उस उस वक्त कहते हैं कि गृह प्रवेश आप नहीं करेंगे, किसी और को, क्योंकि आपका टेन्योर खत्म हो गया। अंतिम सवाल है, मुझे बहुत ही आ, आ, दिल खोल आंसर चाहिए।
ये बिल्कुल सही सिस्टम है यूनिवर्सिटीज़ के लिए, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ हमेशा यंग रहनी चाहिए, उसमें नए विचार, नई बातें आती रहनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली हमने यूनिवर्सिटीज़ तो बनाई एक सौ छप्पन साल से, लेकिन उनमें नए विचार लाने की बात नहीं शुरू की। एक ढांचा बना दिया लेकिन उसमें जान नहीं थी, क्योंकि यूनिवर्सिटी में जान तो नए विचारों से, नई बातों से आती है। इसलिए ये सिस्टम बहुत सही है कि वाइस चांसलर बहुत देर तक नहीं रहना चाहिए। ज़्यादा में ज़्यादा दो टर्म अपने यहाँ एक्सेप्टेड है। अब दो टर्म अपने यहाँ तीन तीन साल की होती हैं, कहीं पाँच पाँच साल की होती हैं, लेकिन उससे ज़्यादा किसी वाइस चांसलर को रहना नहीं चाहिए।
Now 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 what will be your next plan and next goal?
<laughs> मैं तो अध्यापक हूँ और अगर यहाँ से जैसे फ्री हो जाता हूँ तो वापस यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ाने लगूँगा, तो उसका तो कोई इशू है नहीं, क्योंकि कनाडा में तो कोई रिटायरमेंट एज नहीं है। जब तक बुद्धि काम करे तब तक आप चला सकते हैं, सरकार नहीं कहती कि आप रिटायर हो जाइए। तो जैसे मैं फ्री हो जाऊंगा वापस जाके पढ़ाना शुरू करूंगा।
Thank you very much Akshay ji, बहुत बहुत शुक्रिया। દર્શક મિત્રો, એક અલગ જ વિચાર વિચાર કહેવા કરતાં હું કહીશ કે એક જ ધૂન મારી પાસે છે તે સમાજને આપવું. કોઈ પણ શિક્ષણ શાસ્ત્રી, શિક્ષણવિદનો કદાચ આ જ એક વિશેષ ગુણ છે. જ્ઞાન મેળવવું એ ઘણા બધા લોકો જ્ઞાન મેળવે છે, જ્ઞાન આપવું એ પણ ઘણા લોકો કદાચ આપતા હોય છે, પરંતુ જ્ઞાન મેળવવું અને જ્ઞાન આપવું અને સાથે સાથે એક ઇન્સ્ટિટ્યૂટના હેડ બનીને એડમિન પણ હેન્ડલ કરવું, આ કદાચ વિશેષ ગુણોનો સમન્વય બહુ જ ઓછા શિક્ષણશાસ્ત્રીઓમાં હોય છે. તેમાંના જ એક છે ડૉક્ટર અક્ષય અગ્રવાલ.
વી વિશ કે તેમણે વાત કરી કે બહુ સૂચક રીતે તેમણે કીધું કે કેનેડામાં રિટાયરમેન્ટ એજ નથી હોતી, જ્યાં સુધી આપનું મન બુદ્ધિ કામ કરે છે ત્યાં સુધી ગવર્મેન્ટ એલાઉ કરે છે કે આવો અને આ દેશને સેવા આપો. આશા રાખીએ કે હિન્દુસ્તાનમાં પણ, એમાં ખાસ કરીને ગુજરાતને પણ ઘણા વર્ષો સુધી અક્ષયજીની આ સેવા મળી, આવનારા દિવસોમાં પણ મળતી રહે. તેમના સારા તંદુરસ્તી માટે પણ આપણે પ્રાર્થના કરીએ. ફરી એકવાર ખૂબ ખૂબ ધન્યવાદ અક્ષયજી. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી આપશો નમસ્કાર.